देखते हैं कुछ क्वेश्चंस समाजशास्त्र के, जो भी नॉर्मल क्वेश्चन हमारे बेसिक, उसको देख लेते हैं। तो हम देखते हैं कि पुनर्जागरण की अवधि को और किस रूप में जाना जाता है। तो पुनर्जागरण की अवधि को क्रांति के युग के नाम से भी जाना जाता है। फिर हम देखते हैं कि the course of positive philosophy पुस्तक का प्रथम खंड किस वर्ष में प्रकाशित हुआ था। तो 1830 में प्रकाशित हुआ था the course of positive philosophy का। फिर इसके बाद हम देखते हैं कि लोवियाथान पुस्तक के लेखक कौन है। तो इसके लेखक है थॉमस हॉब्स। थॉमस हॉब्स ने लोवियाथान पुस्तक लिखा था। फिर हम देखते हैं कि प्रबोधन में कौन सी बौद्धिक शक्ति कार्यरत नहीं थी। तो पूंजीवाद जो है वो प्रबोधन में बौद्धिक शक्ति कार्यरत नहीं थी इसकी, पूंजीवाद की। फिर इसके बाद हम देखते हैं कि उद्विकासीय सिद्धांत में योग्यता जीवितता के वाक्यांश का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था, मतलब किया था, किसने किया था? तो चार्ल्स डार्विन ने उद्विकासीय सिद्धांत में इसका प्रयोग किया था। फिर हम देखते हैं कि किसने समाज को समझने के लिए सावयवी सदृश्य का प्रयोग किया है। तो दुर्खिम ने सावयवी सदृश्य का प्रयोग किया था समाज को समझने के लिए। फिर हम देखते हैं कि किसने कहा कि समाज एक सावयव है। तो ये भी दुर्खिम है, एमाइल दुर्खिम ने कहा था कि समाज एक सावयव है। तो ये हमारे कुछ।